प्रीवियस वीडियो में हमने ये प्रूफ किया था कि किसी भी चार्ज कंडुक्टर के सर्फेस पर एक एक्स्टरल प्रेशर वर्क करता है यह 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 कह दीजिए सिगमा स्क्वाइर ओवर टू एपसाइलन नॉट अब सब्पोस किजिए कि हमारे पास कुछ स्फेरिकल कंडुक्टर है उसे हमने पहले से चार्ज किया हुआ है स्फेरिकल कंडुक्टर के चारों तरफ उसकी इलेक्ट्रिक फिल्ड होगी और मालीजे कि हमें उसकी इलेक्ट्रिक फिल्ड को इंक्रीज करना है अब किसी स्फेरिकल कंडुक्टर की इलेक्ट्रिक फिल्ड को आप इंक्रीज कैसे कर सकते हो उसके उपर जो charge है उसे increase कर दीजिए charge को increase करते हैं electric field भी increase हो जाएगी लेकिन अगर आप इसको कुछ extra charge देंगे तो आपको कुछ work भी करना पड़ेगा वही work इस conductor की electric field में as a energy store हो जाएगा ओके इस electric field के unit volume में जो energy stored है उसके लिए उसका expression find out करने के लिए हम ये करेंगे कि हम ये मान के चलेंगे कि इस conductor की जो radius है उसे हमें DR decrease करना है उसे decrease करने में हमें कितना work करना पड़ेगा सो मालीजे मैंने इसको DR decrease कर दिया इनिशली जो इसके radius थी वो हम माल लेते हैं R थी और आपने इसके radius को मालीजे DR decrease कर दिया सो इसकी जो नई radius बनी वो ये हुई यह है R माइनस DR ओके सो ये सब करने के लिए आपको work भी करना पड़ा work का सबसे simple formula हमारे पास है work होता है force multiplied by displacement इस स्फियर के स्फियर की radius को DR decrease करने के लिए जो work करना पड़ा उसे मैं नाम दे रहा हूं DW DW will be equal to force multiplied by displacement यहां displacement इस स्फियर की radius में आए decrease के equal है so F multiplied by sorry F multiplied by DR और यहां F किसके equal होगा force होता है pressure multiplied by area into DR pressure यह हमें पहले ही find out कर रखा है half epsilon not E square multiplied by A into DR बट यह दिखिये what is A A इस स्फियर का surface area है so DW is equal to half epsilon not E square area 4 पाई R square into DR अब यह लास्ट वाले quantity देखिए आप यह actual में स्फियर के volume में जो कमी आई यह वो चीज है लेकिन स्फियर के volume में जो कमी आई है वो actual में स्फियर के चारों तरफ जो electric field थी उसके volume में आया increment है इसे में डीवी नाम दे रहा हूं अब डीवी को आप स्फियर के volume में आई कमी कह दीजिए यह स्फियर के चारों तरफ जो electric field है उसमें आया increment कह दीजिए डीवी किसके इक्वाल है डीवी is equal to half epsilon 0 e square multiplied by dv this implies dv upon dv is equal to half epsilon 0 e square अब इदा देखिए, यह जो quantity है, dw upon dv, dw actual में इस sphere के volume को dv decrease करने के लिए किया गया work है, बट हमने जो work किया, वही इस sphere की जो electric field थी, उसमें as a energy store हो गया था, तो यह dw upon dv जो है, यह actual में इस sphere की electric field के unit volume में stored energy है,